Hello everyone, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक वीडियो लेक्चर किस टॉपिक पे? रिट्स के टॉपिक पे। जैसा कि हमको पता है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंडर में हमें रिट्स गारंटीड है, पांच टाइप की रिट्स होती है। तो आज हम इस पूरे लेक्चर में रिट्स को समझने की कोशिश करेंगे, उसके टाइप्स को समझने की कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे कि आज इस लेक्चर के एंड तक आपके दिमाग में जो रिट्स को लेकर कंफ्यूजन है, जो डाउट्स हैं, उसको पूरी तरह से क्लियर कर दें और आपके दिमाग में एक क्लियर स्ट्रक्चर बन जाए कि रिट्स क्या होती हैं, कितने टाइप्स की होती हैं और कब यूज होती है। तो आज के लेक्चर को बढ़ाते हैं, लेकिन लेक्चर बढ़ाने से पहले मैं आपको यह बता दूं कि रिट्स असल में होती क्या है। तो रिट्स को अगर हम कॉमन अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से समझने की कोशिश करें तो वो एक रिटन ऑर्डर है जो हायर कोर्ट्स यानी कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट इशू कर सकती है for the protection of fundamental rights. ठीक है, इतनी बात हमने समझ ली। अब आगे बढ़ते हैं इस लेक्चर में। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हायर कोर्ट्स यानी कि एपेक्स कोर्ट जो कि है सुप्रीम कोर्ट, और हर स्टेट की हाई कोर्ट के पास ये पावर है कि वो रिट्स को इशू कर सकती है। तो इसी तरह से आर्टिकल 32 और 226 इसके बारे में बात करता है, यानी कि रिट्स कहां मेंशन्ड है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में? आर्टिकल 32 और 226 में। आर्टिकल 32 जो है वो बात करता है सुप्रीम कोर्ट की पावर को जो कि रिट्स इशू करने की है, और आर्टिकल 226 बात करता है हाई कोर्ट की पावर को रिट्स इशू करने के लिए। आर्टिकल 32 को रीड करते हैं। अपनी लैंग्वेज में अगर समझने की कोशिश करें तो आर्टिकल 32 कहता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कि every citizen of India has been given the right to seek constitutional remedy for the Supreme Court if they have been deprived of their fundamental rights. दो कीवर्ड हमें निकालने हैं इससे। पहला ये कि फंडामेंटल राइट, यानी कि अगर किसी भी सिटीजन ऑफ इंडिया का कोई फंडामेंटल राइट कर्टेल हो रहा है या डिप्राइव किया जा रहा है उसको उसके फंडामेंटल राइट से, तो वो आर्टिकल 32 के अंदर किसको अप्रोच कर सकता है? सुप्रीम कोर्ट को। ये डाउट हमें अपने दिमाग में नहीं आने देना है। जैसा कि मैंने बताया रिट्स हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों कर सकती है, लेकिन अगर आपके पास ये क्वेश्चन आता है कि 32 के अंडर कौन कर सकता है, तो केवल सुप्रीम कोर्ट जो है वो आर्टिकल 32 के अंडर में रिट इशू कर सकती है। ठीक है सर, इतना हमने समझ लिया। और आर्टिकल 32 खुद में कहां आता है? पार्ट 3 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में आता है। इसका मतलब आर्टिकल 32 यूज किस लिए होता है? फंडामेंटल राइट के प्रोटेक्शन के लिए। कौन यूज करता है? सुप्रीम कोर्ट, और वो अपने आप में क्या है? एक फंडामेंटल राइट है। अब आगे बढ़ते हैं आर्टिकल 226 पे, इसको रीड करते हैं। Article 226 provides the high courts with the power to issue writs to enforce any of the basic fundamental rights guaranteed by Part 3 of the Constitution of India or for any other reason. यहां से हमने क्या कीवर्ड्स उठाया? इससे ये पढ़ के समझ में आया हमें कि सर आपने जो हमें आर्टिकल 32 में बताया वही सेम चीज आर्टिकल 226 में भी है। सही बात है। फर्क क्या है? केवल दो फर्क है। पहला फर्क यह है कि यहां पे बात करी गई थी सुप्रीम कोर्ट के बारे में और यहां बात की गई किसके बारे में? हाई कोर्ट के बारे में। यानी कि आर्टिकल 226 जो है वो बात करता है हाई कोर्ट्स की पावर के बारे में कि वो इशू कर सकती है क्या? रिट्स को। कब इशू कर सकती है भाई? जब हमने आपको बताया था फंडामेंटल राइट्स जो है गारंटीड है पार्ट 3 के अंडर में, उसका कोई वायलेशन होता है, उसको कोई कर्टेल करने की कोशिश करता है तो हाई कोर्ट इशू कर सकती है रिट्स। लेकिन इसमें दूसरा पॉइंट क्या है पकड़ने के लिए? ये for any other reason. यानी कि सुप्रीम कोर्ट के पास जो पावर है आर्टिकल 32 में वो है केवल फंडामेंटल राइट के वायोलेशन में रिट इशू करने के लिए, लेकिन जो 226 में हाई कोर्ट्स को पावर दी गई है, इसमें हाई कोर्ट को अगर लगता है कि किसी और रीजन पे भी वो रिट इशू करना चाहते हैं जो पार्ट थ्री के कॉन्टेक्स्ट से बाहर की हो, तो वो ऐसा कर सकते हैं। और दूसरी चीज हमें क्या पता चली, जैसा मैंने आपको बताया था आर्टिकल 32 अपने आप में फंडामेंटल राइट है क्योंकि वो बिलोंग करता है पार्ट थ्री ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को। आर्टिकल 226 जो है वो पार्ट थ्री में तो नहीं आता, इसलिए ये क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। तो अगर आर्टिकल 32 और 226 के डिफरेंस के बारे में बात करी जाए तो सबसे पहला तो यही हो गया कि आर्टिकल 32 अपने आप में एक फंडामेंटल राइट है और 226 जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। आगे बढ़ते हैं, डॉक्टर बी आर अंबेडकर जिनको हम सब जानते हैं, उन्होंने किसको बोला था, आर्टिकल 32 को क्या बोला था, heart and soul of the Indian constitution. तो ये बात आपको याद रखनी है, ये कई बार ऐसा क्वेश्चन पूछता है तो ये बात हमें पता होनी चाहिए और किसी रीजन से कहा होगा, वो हम आगे जब पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कितना इंपॉर्टेंट है ये आर्टिकल 32 एंड 226। लेकिन इससे पहले कि हम रिट्स पे जंप करें, हम इन दोनों के फर्क को समझते हैं अगली स्लाइड में। तो अगर आर्टिकल 32 एंड 226 के बारे में बात करें तो पहला फर्क क्या है, जैसा मैंने आपको बता दिया था पहले ही वीडियो में कि आर्टिकल 32 चूंकि वो पार्ट थ्री ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में बिलोंग करता है इसलिए वो एक फंडामेंटल राइट है, और आर्टिकल 226 जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल 32 जो है उसमें सुप्रीम कोर्ट जो है रिट्स इशू कर सकती है, ये हमें पता है, लेकिन किस बारे में कर सकती है, केवल प्रोटेक्शन ऑफ फंडामेंटल राइट्स के बारे में। यानी कि आर्टिकल 32 के अंडर में सुप्रीम कोर्ट जो रिट इशू कर रही है वो केवल फंडामेंटल राइट के प्रोटेक्शन के लिए होगा, but on the other hand high court जो है, जो आर्टिकल 226 के अंडर में इशू करेगी रिट, वो फंडामेंटल राइट के प्रोटेक्शन के लिए तो होगा ही होगा, लेकिन उसके साथ साथ किसी और पर्पस के लिए भी हो सकता है जो हाई कोर्ट को सूटेबल लगे। अब बात करते हैं तीसरे डिफरेंस की। तीसरा डिफरेंस है टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन का, यानी कि आपका जुरिडिक्शन कितना है रिट्स इशू करने के लिए। तो जैसा कि हमको पता है कि हमारी सुप्रीम कोर्ट हमारे पूरे इंडिया में इकलौती है, तो पूरे ऑल ओवर इंडिया में उसका जुरिस्डिक्शन है, तो यानी कि supreme court all over India में रिट इशू कर सकती है। और जो हाई कोर्ट्स होती हैं आर्टिकल 226 के अंडर में वो स्टेट की होती है, तो इसीलिए अपना जो उनका स्टेट का जुरिस्डिक्शन है या कई हाई कोर्ट का जो आ, स्टेट से बाहर का भी है, जैसे कई आपके यूनियन टेरिटरीज का जो है आ, उनके पास जुरिस्डिक्शन होता है, तो वो उन मैटर्स में रिट को इशू कर सकती हैं। अब राइट्स एंड रेमेडीज की बात करें, जो आप rights and remedies supreme court को अप्रोच करेंगे अपनी राइट्स एंड रेमेडीज के लिए, वो सुप्रीम कोर्ट आपको रिफ्यूज नहीं कर सकता है। यानी आर्टिकल 32 के अंदर में supreme court can not refuse the rights and remedies and has to issue a writ if that case is suitable. But in the case of article 226, high court के पास ये डिस्क्रिशनरी पावर है कि वो रिट को इशू करे या ना करे। यानी कि हमने चार फर्क समझे सर इस डिफरेंस में। पहला ये है कि एक एक जो है वो फंडामेंटल राइट है, दूसरा क्या है कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। दूसरा फर्क हमने क्या समझा कि सुप्रीम कोर्ट के पास जो है पावर है जो रिट इशू करने की, वो केवल फंडामेंटल राइट्स के मैटर पे है, लेकिन हाई कोर्ट जो है वो फंडामेंटल राइट्स पे तो करेगा ही करेगा, उसके साथ साथ किसी और पर्पज पे भी कर सकता है। टेरिटोरियल जो आपका जुरिस्डिक्शन है वो ऑल ओवर इंडिया का आता है आर्टिकल 32 में सुप्रीम कोर्ट के पास, और आर्टिकल 226 में जो स्टेट का जो हाई कोर्ट होता है उनके पास स्टेट से रिलेटेड आपका ज्यूरिसडिक्शन होता है। चौथा फर्क हमने क्या समझा कि जो राइट्स एंड रेमेडीज हैं वो सुप्रीम कोर्ट रिफ्यूज नहीं कर सकता है रिट इशू करने के लिए, लेकिन हाई कोर्ट के पास ये डिस्क्रिशनरी पावर है 226 के अंडर में कि वो रिट इशू करे या ना करे। यानी डिफरेंस हमारा क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, अब हम बढ़ेंगे ये समझने के लिए कि वो पांच टाइप ऑफ रिट्स हैं क्या और उनकी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं हमारी पहली रिट जो कि है हेबियस कॉर्पस की। तो हेबियस कॉर्पस की रिट को अगर हम कॉमन वर्ड्स में समझने की कोशिश करें तो इसका मतलब होता है टू हैव द बॉडी, यानी कि इस पर्टिकुलर रिट में जो कोर्ट होती है जिसके पास आप रिट इशू करने के लिए जाते हैं वो किस चीज के लिए रिट इशू करती है? बॉडी को प्रोड्यूस करने के लिए। कैसे सर? ये जो पर्टिकुलर रिट है ये यूज होती है अनलॉफुल डिटेंशन के अगेंस्ट। एग्जाम्पल से समझते हैं, यानी कि अगर आपको कभी भी कोई अनलॉफुली डिटेन कर ले तो आप इस रिट को इशू करवा के कोर्ट से मदद मांग सकते हैं कि हमें कोर्ट के सामने प्रोड्यूस किया जाए। एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं कि मान लेते हैं कि किसी पुलिस वाले ने किसी एक इंडिविजुअल को अनलॉफुली डिटेन कर दिया अपनी कस्टडी में, उसने उसको मजिस्ट्रेट के सामने भी पेश नहीं किया, कोई एफआईआर भी नहीं लिखी, तो उस केस में वो पर्सन या उसके फैमिली का कोई मेंबर कॉम्पिटेंट कोर्ट के पास जाके हेबियस कॉर्पस के रिट को इशू कर सकता है। इससे हमने क्या समझा? इससे हमने दो बातों को समझा। पहला ये कि जब हेबियस कॉर्पस की रिट इशू होती है तो वो अनलॉफुल डिटेंशन के केस में हो सकती है, और दूसरा ये कि हेबियस कॉर्पस के रिट को वो इंडिविजुअल खुद जो एग्रीव्ड है और उसका कोई फैमिली मेंबर भी हेबियस कॉर्पस की रिट को इशू कर सकता है। इसके साथ ही साथ कोई थर्ड पार्टी भी कर सकता है पीआईएल के फॉर्म में। खैर आगे बढ़ते हैं। तो इसमें हमने यही पढ़ा कि can be filed against public authority and private individual, यानी कि हेबियस कॉर्पस की जो रिट है वो सिर्फ पब्लिक अथॉरिटी ही नहीं प्राइवेट इंडिविजुअल के अगेंस्ट भी फाइल करी जा सकती है। अब इस हेबियस कॉर्पस के रिट में कुछ एक्सेप्शन है, उनको हम जल्दी से समझने की कोशिश करते हैं। तो ये हेबियस कॉर्पस के रिट कब कब नहीं लगेगी या कब कब कोर्ट हेबियस कॉर्पस की रिट इशू नहीं कर सकता है। पहला, अगर आपका डिटेंशन जो है वो लॉफुल है, इसका मतलब आपको जिस भी तरीके से डिटेन किया गया है वो एक लॉफुल प्रोसीजर को फॉलो करके किया गया और आपका डिटेंशन पूरी तरह से लीगल है, तो आप हेबियस कॉर्पस की रिट को इशू नहीं करवा सकते हैं। दूसरा क्या है, detention for contempt of court, इसका मतलब अगर आपका डिटेंशन कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के केस में हुआ है तो भी हेबियस कॉर्पस की रिट इशू नहीं होगी। तीसरा क्या है, डिटेन्ड बाय कॉम्पिटेंट कोर्ट, यानी कि जिस कोर्ट ने आपको डिटेन किया है वो कॉम्पिटेंट है आपको डिटेन करने के लिए, तो भी ये पर्टिकुलर जो हेबियस कॉर्पस की रिट है इस पर्टिकुलर केस में अप्लाई नहीं होगी। और चौथा और आखिरी कौन सा है, आउटसाइड टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन, इसका मतलब जिस कोर्ट के पास आप गए हैं कि अब मुझे हेबियस कॉर्पस की रिट इशू कीजिए, मुझे रिलीफ दीजिए, उसके जुरिस्डिक्शन में ही नहीं आता आपका मैटर, तो भी हेबियस कॉर्पस की रिट जो है वो इशू नहीं होगी। अब चलिए बढ़ते हैं हमारी अगली रिट की तरफ। चलिए अब समझते हैं सेकंड टाइप ऑफ रिट को, जो कि है कौन सी रिट, मैंडमस की। तो मैंडमस रिट को अगर हम अपनी भाषा में समझने की कोशिश करें तो मैंडमस कहता है वी कमांड या टू डू योर जॉब, यानी कि ये रिट कब इशू होती है, इसमें कोर्ट क्या करता है, कमांड करता है किस बारे में, किसी की जॉब करने को लेके, यानी कि टू डू योर जॉब. समझने की कोशिश करते हैं, ऐसे कंफ्यूजन हो जाएगा। मान लेते हैं कि किसी पब्लिक ऑफिस में कोई एक ऐसा ऑफिसर है या ऐसा कोई पब्लिक ऑफिसर जो अपना काम नहीं कर रहा है या अपनी ड्यूटी को प्रॉपरली फुलफिल नहीं कर रहा है, तो आप कौन सी रिट इशू करेंगे? आप इशू करेंगे रिट मैंडमस की। लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं, जैसे कि मैंडमस की जो रिट है वो प्रेसिडेंट और गवर्नर के अगेंस्ट नहीं इशू हो सकती है, और अगर कोई कॉन्ट्रैक्चुअल वर्क है तब ये मैंडमस की रिट इशू नहीं हो सकती है। और अगर कोई ऐसा पब्लिक ऑफिसर है, जैसे कि मान लेते हैं कि किसी कलेक्ट्रेट में कोई एक ऑफिसर बैठे हैं जिनका जो जिस पर्टिकुलर काम के लिए हम रिट इशू करवाना चाहते हैं वो ऑब्लिगेटरी नहीं है उनके ऊपर, वो उनकी डिस्क्रिशनरी काम है, अगर वो करना चाहें तो वो करें और वो ना करना चाहें तो ना करें, तो इस केस में भी रिट ऑफ मैंडमस नहीं लागू होगी। और ये क्या है, issue to a public official to do anything which is a part of his duty but he fail to do so. ये इसका एक्सप्लेनेशन है, यानी कि कोई भी ऐसा पब्लिक ऑफिस में ये रिट इशू करी जा सकती है जहां पे उनका ऑब्लिगेशन था कुछ काम करने का मगर वो ऐसा नहीं कर रहे हैं, तो रिट ऑफ मैंडमस इशू की जा सकती है। और एक और जानने लायक बात इसमें क्या है, writ of mandamus lower higher court जो है वो लोअर कोर्ट्स के अगेंस्ट भी इशू कर सकते हैं। यानी कि हमने क्या समझा मैंडमस में, मैंडमस में हमने समझा कि मैंडमस बात करता है we command की, जिसमें जिस कोर्ट के पास आप गए हैं रिट इशू करने के लिए वो कमांड करता है किसी पब्लिक ऑफिस को या ऑफिसर को या किसी इंडिविजुअल को उसका क्या करने के लिए, काम करने के लिए, यानी that particular court commands the inferior और the person in question to do his job, to perform his public duty. किस बारे में बात करता है वो, उस पर्सन की पब्लिक ड्यूटी को परफॉर्म करने के लिए उसको ऑब्लिगेट करता है और इसी पर्टिकुलर प्रोसेस के लिए रिट ऑफ मैंडमस लागू की जाती है। ये पब्लिक ऑफिशियल के अगेंस्ट करी जा सकती है to perform his part of duty अगर वो उस पर्टिकुलर ड्यूटी को परफॉर्म करने से फेल हो गया है। और मैंने क्या बताया था, ये गवर्नर और प्रेसिडेंट के अगेंस्ट नहीं हो सकती और इसके एक दो एक्सेप्शंस और हैं जो मैंने आपको बताए। अब बढ़ते हैं अगली रिट की तरफ। चलिए अब जल्दी से समझते हैं हमारी तीसरी टाइप ऑफ रिट को, जो कि है रिट ऑफ सर्शरी। कई लोग इसको अलग अलग तरीके से प्रोनाउंस करते हैं, बट हम इसको कैसे प्रोनाउंस करेंगे, रिट ऑफ सर्शरी। तो रिट ऑफ सर्शरी के बारे में अगर बात करें तो ये बात करता है टू बी इन्फॉर्म्ड की या टू बी सर्टिफाइड की। किस बारे में मैं आपको बताता हूं। तो ये इशू किया जाता है हायर कोर्ट से। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे ये हाई कोर्ट नहीं लिखा है, हायर कोर्ट्स लिखा है। किसको, इंफीरियर कोर्ट्स को। तो कुछ लोगों को ऐसा लगता है जो रिट ऑफ सर्शरी है वो केवल हायर कोर्ट्स इशू करते हैं इंफीरियर कोर्ट्स के, इसके आगे कुछ नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है। जो हायर कोर्ट्स हैं वो रिट ऑफ सर्शरी इशू करेंगे इंफीरियर कोर्ट्स को, क्वाजी जुडिशियल को भी कर सकते हैं और साथ ही साथ एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज को भी ये रिट इशू करी जा सकती है। किस बारे में करी जा सकती है, उनके किसी मैटर पेंडिंग को इन क्वेश्चन करने के लिए, उसके केस को ट्रांसफर करने के लिए, या फिर उनके किसी ऑर्डर को क्वॉश करने के लिए अगर वो उनको गलत लगे। अब इसमें और क्या है, कौन से ग्राउंड पे रिट ऑफ सर्शरी अप्लाई होगी, यानी कि मैंने आपको जैसा बताया कि कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी, अगर इसको एग्जांपल से समझने की कोशिश करें तो हम कोर्ट का एग्जांपल नहीं लेंगे, हम मान लेते हैं कि किसी लोअर एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी का एग्जांपल लेते हैं। मान लेते हैं कि आप किसी कॉलेज में पढ़ते हैं और उस कॉलेज के किसी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर ने आपके अगेंस्ट कोई एक ऑर्डर रिलीज किया। मान लेते हैं कि वो ऑर्डर इस बारे में है कि आपका हॉस्टल का रूम वेकेट किया जाए या आपको कोई पर्टिकुलर रेसिडेंस मिला हुआ है, उस आप उस रेसिडेंस को वेकेट कर दें। अब इस केस में आप क्या इशू करवाएंगे? रिट ऑफ सर्शरी इशू करवाएंगे, क्योंकि आपको उनके उस ऑर्डर को क्वॉश करवाना है। तो आप कोर्ट के पास गए और वो कोर्ट ने इस मैटर को देखा और उनको लगा कि हाँ ये ऑर्डर गलत था, रीजनेबल ग्राउंड्स पे नहीं था, तो वो रिट ऑफ सर्शरी को इशू करके उस ऑर्डर को क्वॉश कर देगी। अब देखते हैं ग्राउंड्स क्या हैं जिन पे रिट ऑफ सर्शरी इशू की जा सकती है। तो सबसे पहले तो हमने देख लिया, ये पहले जो चार हैं ये किस बारे में बात कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं सर जुरिस्डिक्शन को लेके, यानी कि अगर एरर हुआ, लैक हुआ या एक्सेस हुआ या अब्यूज हुआ जुरिस्डिक्शन का इन चारों में से किसी में भी, तो रिट ऑफ सर्शरी इशू करी जाएगी। पांचवा किस बारे में बात कर रहा है? पांचवा बात कर रहा है एरर ऑफ लॉ के बारे में, यानी कि अगर रिकॉर्ड्स को देख के हायर कोर्ट्स को ऐसा लगा कि एरर ऑफ लॉ हुआ है उस पर्टिकुलर बॉडी से या इंफीरियर कोर्ट से, तो वो रिट ऑफ सर्शरी को इशू करेगी। और छठवां किस बारे में बात कर रहा है? Violation of principles of natural justice, यानी कि अगर नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल का वायोलेशन लगा कोर्ट को, तब भी वो सर्शरी के रिट को इशू कर लेगी। चलिए अब अगली हम रिट को समझने की कोशिश करते हैं जल्दी से। चलिए अब समझते हैं हमारी चौथी टाइप ऑफ रिट को, जो बात करता है रिट ऑफ प्रोहिबिशन की। अब रिट ऑफ प्रोहिबिशन क्या है, क्योंकि पहली चीज मैंने जो यहाँ पे लिख दी है वो है सिमिलर टू सर्शरी। तो सर क्या फर्क हुआ दोनों में? दोनों में फर्क ये हुआ कि जो रिट ऑफ सर्शरी है वो मैंने आपको बताया था कब इशू होती है, वो इशू तब होती है जब आप किसी जुडिशियल डिसीजन को या किसी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी का या किसी क्वाजी जुडिशियल बॉडी के डिसीजन को क्वॉश करवाना चाहें। लेकिन ये प्रोहिबिशन किस बारे में बात करता है? ये प्रिवेंटिव रिट है, यानी कि ये रोकने की बात करता है, यानी कि अगर वो पर्टिकुलर डिसीजन होने के अर्ज पे है, यानी कि अभी भी अंडर प्रोसेस है, कुछ ऐसा केस चल रहा है या कोई ऐसा डिसीजन है जो अभी अंडर प्रोसेस है, जैसे कि अगर हम एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज के एग्जांपल में लेके बात करें तो कोई इंक्वायरी चल रही है, कुछ चल रहा है जो भी अंडर प्रोसेस है और जो कोर्ट को लग रहा है कि गलत है, तो वो उस पर्टिकुलर जजमेंट के आने से पहले या, या उस पर्टिकुलर ऑर्डर के आने से पहले ही उसको प्रोहिबिट कराने के लिए रिट ऑफ प्रोहिबिशन इशू किया जाता है। इसके चार पॉइंट्स को फटाफट पढ़ लेते हैं। सिमिलर टू सर्शरी है, ठीक है सर समझ गए सर्शरी से कैसे, क्योंकि सर्शरी में हम बात करते हैं किस बारे में, सर्शरी में हमने बात करी जो ऑर्डर आया उसको क्वॉश कराने के लिए, और यहां हम बात कर रहे हैं ऑर्डर आने से पहले के प्रोसेस में ही हम उसको, अगर वो गलत है ऑन द फर्स्ट इंस्टेंस तो हम उसको क्वॉश करवा दें। ये अपने आप में क्या है, एक प्रिवेंटिव रिट है, जिसको हम कहते हैं कि प्रिवेंट करने के लिए, जिसमें हम उस पर्टिकुलर जो प्रोसेस चल रहा है अभी एडमिनिस्ट्रेटिव का या जो जुडिशियल प्रोसेस चल रहा है उसको वहीं पे रोकने के लिए इस रिट को इशू कर सकते हैं, या जिसको हम कह सकते हैं टू स्टे। एग्जाम्पल से समझने की अगर कोशिश करें तो मान लीजिए कोर्ट में अभी कोई प्रोसीडिंग चल रही है, उस पर्टिकुलर प्रोसीडिंग में अगर कुछ गलत है, जो पर्सन है वो हायर कोर्ट्स में अप्रोच कर सकता है और वो बोल सकता है कि यहाँ पे कुछ गलत हो रहा है, और अगर हायर कोर्ट्स को ऐसा लगा कि वो बात सही है तो वो रिट ऑफ प्रोहिबिशन को इशू कर सकता है। चलिए अब जल्दी से समझते हैं हमारी आखिरी टाइप ऑफ रिट को, जो कि रिट है कौन सी, कुओ वारंटो की। तो कुओ वारंटो को अगर हम आम भाषा में समझने की कोशिश करें तो हम इसको समझ सकते हैं बाय व्हाट अथॉरिटी से, यानी कि किस अधिकार से। ये क्या है, to restrain a person from acting in a public office to which he is not entitled. Example से समझने की कोशिश करते हैं। मान लेते हैं कि किसी पब्लिक ऑफिस में आ, किसी पर्सन ने कोई पोजीशन को होल्ड किया जो आपको ऐसा लगता है कि वो उसके लिए एलिजिबल ही नहीं था, तो आप कौन सी रिट इशू करवा सकते हैं, आप इशू करवा सकते हैं writ of quo warranto. Court ये चेक करेगा कि हाँ अगर ये बात सही है, वो उस पर्सन के लिए वो वो पर्सन उस पर्टिकुलर चेयर को होल्ड करने की कैपेबिलिटी नहीं रखता है या उसके पास वो प्रॉपर एलिजिबिलिटी ही नहीं है, तो वो व्हाट अथॉरिटी पूछेगा उससे और ये रिट ऑफ को वारंटो को इशू करेगा और उसके साथ ही साथ उस चेयर को वेकेट करवा देगा। यानी कि ये कब किया जाता है, ये किसी पर्सन को रिस्ट्रेन करने के लिए किया जाता है, किसमें, to act in a public office जिसके लिए वो इंटाइटल्ड ही ना हो। तो हमने यहाँ पे कवर करी पांच टाइप ऑफ रिट। कौन कौन सी थी वो पांच type of writ? Habeas corpus, mandamus, certiorari, prohibition और आखिरी में हमने कौन सी पढ़ी, कुओ वारंटो। तो यहाँ हमारा लेक्चर रिट्स को लेके खत्म होता है। इस लेक्चर को खत्म करने से पहले मैं दो और चीजें आपको बता देना चाहता हूं। पहला ये कि आर्टिकल 32 के सब क्लॉज में यह भी लिखा हुआ है कि पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि वो किसी और कोर्ट को भी रिट इशू करने की पावर दे सकती है। और दूसरा ये कि रिट्स का जो कॉन्सेप्ट है वो हमने कहाँ से अडेप्ट किया है, इंग्लिश लॉ से अडेप्ट किया है। तो आई होप आपके रिट्स की जो अंडरस्टैंडिंग है यहाँ से डेवलप हुई होगी, रिट्स को लेकर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। आपके जो भी व्यूज हैं आप नीचे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।